हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल study mafia पे। तो आज के इस लेक्चर में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं क्लास फोर की एसएसटी की बुक का chapter number four the great Indian desert. ठीक है, chapter number four the great Indian desert. मैंने इसे पहले इसका पार्ट वन बना दिया है, आपने अगर पार्ट वन नहीं दिखा है तो फटाफट से पार्ट वन जाके पहले देख लीजिए, नहीं तो आपको ये वाली वीडियो नहीं समझ आएगी। और पार्ट वन का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में दे रखा है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो ब्लू ब्लू लिंक आ रहा है उसको क्लिक करके आप मेरी वो वाली वीडियो देख पाएंगे पार्ट वन। तो आइए विदाउट अपने इस चैप्टर इस चैप्टर को तो हमने शुरू कर दिया था कल, इस टॉपिक इंदिरा गांधी कैनाल को शुरू करते हैं। इंदिरा गांधी कैनाल पहला टॉपिक इसको शुरू करते हैं पहले। देखिए, the government is trying to provide water to Rajasthan for irrigating field. यहाँ पे मैं पढ़ रहा हूँ, मैं इसको एक्सप्लेन करते चलता हूँ, बताते चलता हूँ। जो हमारी गवर्नमेंट है, जो हमारी सरकार है, वो कोशिश लगातार कोशिश कर रही है कि वो पानी प्रोवाइड करा सके राजस्थान में। क्यों? क्या ताकि वहाँ के भी फील्ड इरिगेट हो सके, इरिगेशन सिस्टम वहाँ पे भी हो। एंड फॉर डेली यूज़, और वहाँ पे रोज़ के यूज़ के लिए, मतलब रोज़ की वहाँ पे भी ज़रूरत होती होगी ना पानी की, इसलिए वो प्रोवाइड कराने की कोशिश करिए। The water from Sutlej has been in brought to desert through the Rajasthan canal. ठीक है, पानी पानी कहाँ से? सतलुज रिवर से। ठीक है, पानी कहाँ से हो रहा है, पानी कहाँ से लिया जा रहा है? सतलुज रिवर से एक कैनाल के द्वारा उसको राजस्थान में भेजा जा रहा है। और उस कैनाल को हम लोग इंदिरा गांधी कैनाल भी, इंदिरा राजस्थान कैनाल और इंदिरा गांधी कैनाल भी कहते हैं। It is the world longest canal, और ये जो कैनाल है ये वर्ल्ड लॉन्गेस्ट है, मतलब पूरी दुनिया में आज तक इससे पहले इससे पहले इतना बड़ा कैनाल कोई नहीं बना है। एट प्रेजेंट यहाँ पे प्रेजेंट है, it waters Gangrar and Bikaner district. In water को कहाँ पे पहुँचाया जाएगा? देखिए, वहाँ के पीपल मैंने बताया था ना कि हर जगह पे नहीं रहते, तो जहाँ पे रहते हैं तो उसके नाम दिए गए उन उन जगह को गंगार हो गया और बीकानेर डिस्ट्रिक्ट हो गया, वहाँ पे कोशिश की जा रही है। Many area around Rajasthan canal have turn green with planting of tree, shrubs and other kind of vegetation. देखिए, इसका मतलब क्या है कि वहाँ पे जो बहुत सारे पार्ट हैं जहाँ पे ये कैनाल जा रहा है, ठीक है, जैसे मैंने अभी बताया ना गंगार और बीकानेर डिस्ट्रिक्ट, जहाँ जहाँ से ये कैनाल पास हो रहा है वहाँ पे क्या हो रहा है, वहाँ पे हरियाली होती जा रही है। ठीक है, वहाँ पे क्या होती जा रही है, हरियाली। हरियाली मतलब वो नहीं है कि सारे पेड़ आते जा रहे हैं, कौन कौन से पेड़ हैं, ये देखिए ट्रीज आते जा रहे हैं, प्लांट उगते जा रहे हैं, छोटे छोटे ट्रीज उगते जा रहे हैं। ट्रीज में कौन कौन से आ गए, सब हो गए और अदर काइंड ऑफ वेजिटेशन हो गई, ये सब उगते जा रहे हैं। There are there are some कहाँ गया, there are some salt water lake in Rajasthan. और राजस्थान में कुछ सॉल्ट वाटर लेक भी हैं। लेक मतलब सॉल्ट वाटर नदियाँ भी हैं, नदियाँ नहीं लेक हम क्या कहते हैं, तालाब, ठीक है। वहाँ पे पॉन्ड भी हैं, वहाँ पे पॉन्ड भी हैं जो कि पूरे सॉल्ट से भरे हैं, सॉल्ट वाटर से भरे हुए हैं। Sambhar lake in Rajasthan is the largest salt lake, salt lake. देखिए Sambhar lake in Rajasthan is India a salt salt lake. कि जो सांभर लेक है, ठीक है, जो कि राजस्थान में पाया जाता है, वहाँ पे बहुत सॉल्ट है, बहुत क्या है, बहुत सॉल्ट है वहाँ पे, बहुत नमक पाई जाती है। नमक नहीं मतलब वो है कि वहाँ पे बहुत नमक उसके अंदर होती है, बहुत पूरा सॉल्ट ही से भरा है ये सांभर लेक। और इंडिया में, इंडिया में सबसे largest salt lake Sambhar lake ही है। Beside tube wells there are stream which are filled up with rain water. ये देखिए इसका मतलब क्या है, बिसाइड ट्यूबवेल्स, ट्यूबवेल के पास कुछ स्ट्रीम्स हैं जो कि फिल्ड की गई हैं, भरी गई हैं, किस, किसकी सहायता से, रेन वाटर की सहायता से। तो अभी हम जिस इंदिरा गांधी कैनाल की बात कर रहे हैं वो यही है। एक बहुत अच्छी सी इसकी पिक्चर दी गई है, इसको देख लीजिए। ये देखिए ये है इंदिरा गांधी कैनाल की पिक्चर। इसको मैं जूम कर देता हूँ ताकि आप लोग अच्छे से देख पाएँ। ओके देखिए क्लियर हो रहा होगा अभी, ठीक है। आई होप आपको सभी लोगों को दिख रहा होगा। यही है हमारी इंदिरा गांधी कैनाल। ये देख रहे हो ना, वाटर यहाँ से पास हो रहा है, वाटर पास होके कहाँ जा रहा है, बहुत दूर दूर तक, बीकानेर डिस्ट्रिक्ट, गंगार, ये इन्हीं सब जगहों पे जा रहा है। ये देखिए इसकी भी फोटो एक बार पिक्चर देख लीजिए। Camel is the cheap most transport in desert. जो कैमल है वो एक सस्ता चीफ मोस्ट ट्रांसफर है, मतलब ट्रांसपोर्ट है राजस्थान का। ये देखिए कार वार जाएगी वहाँ पे तो धंस जाएगी उसके के वहाँ पे इतने होते हैं। और इसके क्यों नहीं धंसते हैं, क्योंकि इसके पैर के वाले जो पैर होता है इसका नीचे से मोटा होता है। तो अभी पहले पढ़ते हैं। The camel is among the few domesticate animal found in desert. जो कैमल है आ, कुछ फ्यू डोमेस्टिक एनिमल से है जो कि फाउंड होता है राजस्थान में। It is called the ship of the desert और इसको लोग वहाँ का शिप ऑफ़ द डेजर्ट भी कहते हैं। Can move easily on the sand and is use as chief means of transport in desert. ये देखिए, इसको वहाँ का शिप भी माना जाता है डेजर्ट का। क्यों? क्योंकि ये वहाँ पे इजीली सैंड के ऊपर से मूव कर सकता है और ये वहाँ का चीफ मीन्स ऑफ़ ट्रांसपोर्ट है कहाँ का? डेजर्ट का। Its padded hoofs do not sink into the sand. इसके जो पैडेड इसके पैर होते हैं, पैडेड हूफ्स होते हैं, वो सैंड में नहीं धंसते। The camel has a lump of fat in his hump. जो कैमल होता है उसके पास बहुत फैट होता है, उसके लंप में बहुत ज़्यादा वो फैट स्टोर करके रखता है। The fat provide nourishment to the body when there is no water to drink. और उसको जो फैट होती है वो उसको नरिशमेंट प्रोवाइड करती है जब बिल्कुल भी पानी नहीं होता है पीने के लिए। By destroying forest and allowing over grazing by animal, destroying forest मतलब फॉरेस्ट तोड़ना और अलाउंग अलाउंग अलाउ करना ओवर ग्रेजिंग किसके द्वारा? एनिमल के द्वारा, वो ज़्यादा बढ़ा रहा है डेजर्ट एरिया को। There is need to stop cutting tree and over grazing of grassland. और वहाँ पे कटिंग ट्री करना और ओवर गेज ओवर ग्रेजिंग करना, जहाँ पे ग्रास है वहाँ पे मना होते जा रहा है। We should also grow grass and plant more tree. हमें तो और तो और क्या करना चाहिए, वहाँ पे ग्रास, वहाँ पे ग्रास लगानी चाहिए, प्लांट करनी चाहिए more trees. In the western part of Rajasthan people domesticate goat, sheep and camel. ठीक है, तो western part of the Rajasthan है, वेस्टर्न पार्ट राजस्थान का जो है वहाँ पे पीपल ने क्या क्या डोमेस्टिकेट कर रखा है, गोट कर रखा है, शिप कर रखा है, कैमल कर रखा है और feed them with small bushes और ड्राई फूड। और उनको क्या फीड करते हैं, उनको क्या खाने के लिए देते हैं, स्मॉल बुशेस और सूखे फूड खाने को उनको प्रोवाइड कराते हैं। ठीक है, वहाँ पे कौन कौन से एनिमल उन्होंने पाल रखे हैं, गोट, शिप, कैमल, और उनको क्या फीड करते हैं, जो स्मॉल बुशेस होते हैं और ड्राई फूड होते हैं उनको वो प्रोवाइड कराते हैं। They move from one place to another in search of water and also to sell milk products. इतने सारे एनिमल रखे हैं, गोट, शिप, कैमल, ये सभी ये दूध प्रोवाइड करते हैं। तो कहा जा रहा है कि बहुत लंबे लंबे सफ़र तय करते हैं पानी के खोज में और उन उनके जो जानवर रखे हैं उन्होंने उनका मिल्क प्रोडक्ट सेल करते हैं। Animal skin and handicraft, animal के स्किन भी सेल करते हैं और handicraft. As they keep moving with their belonging they are called nomad nomads.
वो इन लोगों को, अपने जानवरों को, अपने डोमेस्टिक एनिमल्स को लेके घूमते हैं, गोट, शिप, कैमल, इनको लेके घूमते हैं। इनके शिप, इनके जो वो फू फ़ूड नहीं, इनके जो मिल्क होते हैं, मिल्क प्रोडक्ट्स, उनको सेल करते हैं, इनके स्किन और इनके हैंडीक्राफ्ट, और वो घूमते रहते हैं, पानी की खोज में ऐसे घूमते रहते हैं। और यही क्या कहलाते हैं, ये क्या कहलाते हैं सभी लोग बताओ? वेरी गुड। ये क्या कहलाते हैं बताओ? नोमाड्स। वेरी गुड। क्या कहलाते हैं ये? नोमाड्स कहलाते हैं। कि नो नोमाड्स दिए गए हैं राजस्थान के नोमाड। यहाँ पे इमेज शो की गई है, ये नोमाड की पिक्चर है राजस्थान की। ये देखो, मैं जूम कर देता हूँ, देखो दिख रही है, चलिए अच्छे से दिख रही होगी। ये एक इधर बकरियों को लेके जा रहा है ये मैन, और ये इधर लेके जा रहा है, देखो। चलिए अब पढ़ते हैं, पढ़ते हैं आगे क्या लिखा हुआ है। Even today people move across the desert in group with camel called and caravan. आज तो क्या हो रहा है, पीपल मूव करते हैं डेजर्ट में ग्रुप ऑफ कैमल के साथ, जो कि क्या कहलाते हैं, कारवा कहलाते हैं। फिर से समझो, देखो इवन टुडे, ठीक है, मतलब आज के टाइम पे लोग क्या करते हैं कि कैमल के साथ, कैमल के साथ ग्रुप में घूमते हैं, और ये क्या कहलाते हैं, ये कहलाते हैं कारवा। तो एक क्वेश्चन अराइज हो सकता है, when people move across the desert in group with camels called dash, ठीक है, तो आपका दे दीजिएगा, आपका ऑप्शन दे देगा ओ सी एस पहला, दूसरा दे देगा एम एफ और तीसरा दे देगा हवा महल, चौथा दे देगा कारवा। तो आपको कारवा पे टिक कर देना है, तो यही आपका सही आंसर होगा। दो मार्क्स का होगा तो आपको दो में दो मार्क्स फुल मिल जाएँगे। नेक्स्ट पढ़ते हैं, in the eastern part of Rajasthan farming and animal rearing are common. देखिए ईस्टर्न पार्ट ऑफ राजस्थान मतलब जो कि फर्टाइल लैंड है वहाँ की, मैंने अभी मैंने समझाया था ना पार्ट वन में, समझाया था ना मैंने, ठीक है। तो वो क्या है, वहाँ का फर्टाइल है और वहाँ का जो फार्मिंग है और एनिमल रियरिंग है वो वहाँ का कॉमन सी चीज़ है। Water stored in tank and well help to irrigate water and land, ठीक है, वहाँ पे पानी स्टोर किए जाते हैं टैंक में और वेल्स में, जो कि हेल्प करते हैं इरिगेट करने में लैंड को। People are employed in mica, people जो हैं वो कहाँ क्या के लिए एम्प्लॉयड है, मीका, कूपर और जिंक माइंस को खोजने में, ठीक है, वहाँ पे बहुत ये सब पाए जाते हैं। तो पहले आपके इन्फॉर्मेशन के लिए मैं बता दूँ, अभी तो पढ़ना नहीं है लेकिन मैं बता देता हूँ। पहले जब अंग्रेज किसी के भी रूलर से आने से पहले, जो बहुत पुराना टाइम था, हज़ार दो हज़ार नहीं, आ, मतलब आप सौ दो सौ साल बैक जाओगे, 200 साल 300 साल तो आपको क्या, आप जाओगे तो आपको इंडिया को लोग सोने की चिड़िया कहते थे। क्या कहते थे लोग? उसको सोने की चिड़िया कहते थे। क्यों कहते थे? क्योंकि यहाँ पे इतना सोना था, लोग यहाँ पे भले ही बहुत काले काले होते थे, लेकिन एक एक मुट्ठी सोना पहन के घूमते थे, ठीक है? इसीलिए इसको हमारे इंडिया को यहाँ पे बहुत सोना था, ठीक है? यहाँ पे लोग काले काले लोग भी बहुत ज़्यादा सोना लेके घूमते थे, पहन के घूमते थे, इसीलिए सोने की चिड़िया कहा जाता था। तो ब्रिटिशर्स को पता चला, मुगल्स को पता चला, तो उन्होंने हमारी कंट्री पे अटैक कर दिया। इसीलिए अब बहुत कम पाए जाते हैं, लेकिन फिर भी राजस्थान के लोग बहुत सारे सोना वोना पहन के घूमते हैं, क्योंकि वहाँ पे ये सब बहुत पाया जाता है। <coughs> वहाँ पे अभी भी मीका कूपर जिंक ये सब पाए जाते हैं, ये सब माइंस हैं। तो ये आपको चैप्टर आपके एसएसटी के बुक ही में पढ़ना है, चैप्टर नंबर इलेवन में आवर मिनरल रिसोर्स है चैप्टर, उसमें पढ़ना है, मैं आपको समझाऊंगा। अभी पहले चैप्टर फोर कर लेते हैं, ठीक है। Found in the region Rajasthan craft item and tie and dye fabric are admired admired anywhere. Rajasthan के जो क्राफ्ट हैं, आइटम है, टाई है, डाई है, ये वहाँ के फैब्रिक से बन फैब्रिक्स हैं, आर एडमिड एनीवेयर, वो आपको कहीं भी मिल सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे पढ़ते हैं हम लोग। The dryness of the air, sandstorm and sand dunes have influenced the uh, dress of the people. इसका मतलब क्या है, इसको मैं समझाता हूँ आपको। देखिए, इसका मतलब है जो ड्राइनेस है, वहाँ की हवा की ड्राइनेस है, सैंडस्टॉर्म है और जो सैंड ड्यून्स है, उसमें क्या इन्फ्लुएंस रहता है, ड्रेस ऑफ द पीपल, वहाँ के लोगों का आ, कपड़ा भी उस पर डिपेंड करता है। Both men and women cover their head to protect themselves from the scorching heat of the sun and sandstorm during the day. वहाँ के जो बोथ मैन और वुमेन होती हैं वो अपने सर को कवर करती हैं ताकि उनका जो सन की बहुत ज़्यादा स्कॉर्चिंग मतलब बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा हीट पड़ती है ना, जैसे हमारी आ, हमारी स्किन को हार्म पहुंचा दे, जला दे, वैसी हीट निकलती है, उसे बचने के लिए वो लोग ये काम करते हैं। मतलब क्या पहनते हैं और पूरा अपना हेड वेड ढक के रखते हैं, ठीक है, ड्यूरिंग द डे टाइम और सैंडस्टॉर्म से भी बचने के लिए। जो मैन होते हैं वहाँ के वो क्या पहनते हैं, टर्बन पहनते हैं, और जो वुमेन होती हैं वो पहनती हैं घाघरा चोली और ओढ़नी। और वो क्या, वो लोग लाइक क्या करते हैं पहनने के लिए, ब्राइट कलर और किसके साथ, डार्क स्पॉट और ज्वेलरी के साथ पहनना वो लोग बहुत पसंद करते हैं।
और वो लोग बोलते हैं राजस्थानी और डायलेक्ट हिंदी। वो लोग राजस्थानी बोलते हैं और थोड़ा डायलेक्ट मीन्स थोड़ा सा हिंदी भी बोलते हैं वो लोग। नेक्स्ट है, इसी के बारे में लिखा है, Dussehra, Diwali, Holi, Eid are celebrated in Rajasthan. ये कुछ फेस्टिवल्स के नाम है, जैसे दशहरा हो गया, दिवाली हो गया, होली हो गया, ईद हो गया, सेलिब्रेट किया जाता है कहाँ पे? राजस्थान में। इसका मतलब मैं आपको समझाता हूँ, मैंने तो समझा दिया, मैं बताता हूँ। देखिए वहाँ पे राजस्थान में भी बहुत से रीजन के लोग रहते होंगे ना, ठीक है। राजस्थान में भी ऐसा तो नहीं है कि सिर्फ हिंदू ही रहेंगे तो दशहरा मनाएँगे, दी, दिवाली मनाएँगे, होली मनाएँगे। वहाँ पे भी बहुत अलग अलग ट्रेडिशन के लोग रहते होंगे, रहते होंगे कि नहीं रहते होंगे? रहते होंगे, ऑब्वियसली रहते होंगे, ठीक है। वहाँ पे अलग अलग ट्रेडिशन के लोग रहते होंगे, इसलिए वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे डिफरेंट फेस्टिवल मनाए जाते हैं। वहाँ पे बहुत सारे रीजन के लोग रहते हैं। आप बहुत कॉमन सी बात है, आप ही लोग सोचिए जहाँ पे बहुत से रीजन के लोग रहेंगे वहाँ पे क्या होगा, बहुत तरह के कपड़े पहनते होंगे, वो पहनते होंगे कि कपड़े सॉरी फेस्टिवल मनाते होंगे। सब तो अपने अपने फेस्टिवल मनाते होंगे। तो वहाँ पे बहुत सारे रीजन के लोग रहते हैं, बहुत सारे फेस्टिवल मनाते हैं। उनमें से कुछ एग्जाम्पल है, दशहरा हो गया, दिवाली हो गया, होली हो गया, ईद हो गया, वो सेलिब्रेट किए जाते हैं कहाँ पे? राजस्थान में। Teej and Gangaur are festival in which women take part heartily with swing और स्विंग ए सिंगिंग सॉन्ग, ठीक है। जो तीज और गंगूर जो फेस्टिवल है वो उसमें क्या करती हैं जो वुमेन, तीज और गंगूर एक फेस्टिवल है बच्चों, ठीक है। तीज और गंगूर क्या है, आ, क्या है, एक फेस्टिवल है स्टूडेंट्स जो कि वुमेन ये करती हैं गंगूर और तीज। तीज तो पटना में भी होता है। वुमेन टेक पार्ट, वुमेन हिस्सा लेती हैं हार्टिली वाइल स्विमिंग, हिस्सा लेती हैं किसमें, on swing and singing song, swing करने में मतलब तैरने में और गाना गाने में, ठीक है, ठीक है, गाना गाने में, गाना गाने में और स्विंग करने में मतलब तैरने में और गाना गाने में। Ghoomar dance is famous folk dance perform by women on festive occasion. जो वहाँ पर घूमर एक डांस होता है बच्चों, ठीक है। आपने घूमर तो नहीं देखा होगा शायद, आप लोग अगर राजस्थान से बिलोंग करते हैं तो आपने घूमर ज़रूर देखा होगा। घूमर वहाँ का बहुत फेमस फोक डांस है, ठीक है। फोक डांस क्या होता है? फोक डांस होता है रीजन और ट्रेडिशन के अनुसार फोक डांस किया जाता है, ठीक है। तो वहाँ पे वो लोग फोक डांस करते हैं और वहाँ का मोस्ट पॉपुलर मतलब बहुत ज़्यादा जो पॉपुलर है वो फोक डांस कौन है, वो वाला फोक डांस है घूमर। घूमर वहाँ का मोस्ट पॉपुलर फोक डांस है जो कि वुमेन कब परफॉर्म करती हैं, वुमेन परफॉर्म करती हैं फेस्टिवल वुमेन भी नहीं हाँ वुमेन ठीक है वुमेन कब परफॉर्म करती हैं? फेस्टिवल का जब ओकेजन होता है, ठीक है? जब वहाँ के राजस्थानी लोगों का फेस्टिवल का ओकेजन होती है तो वहाँ का ये फोक डांस है घूमर मोस्ट पॉपुलर फोक डांस है कहाँ का? ये देखिए, फिर से समझिए। इसका मतलब क्या है? Ghoomar dance is the famous folk dance. जो घूमर डांस है वहाँ का, जो घूमर डांस है, गोल गोल घूम के किया जाता है, वहाँ का मोस्ट फ़ेमस फोक डांस है। फोक डांस का क्या होता है? फोक डांस लोग क्यों करते हैं? फोक डांस लोग दो तरह के डांस होते हैं, क्लासिकल एक फोक। क्लासिकल क्यों किया जाता है? क्लासिकल किसी के मैरिज या फिर बर्थडे, किसी के जन्म जन्म जब आदमी लेता है तब किया जाता है। तो क्लासिकल क्या, क्लासिकल क्लासिकल क्यों किया जाता है? उसमें डांस के, डांस करके वो लोग अपने वर्शिप करते हैं। डांस कर करके वो लोग क्या करते हैं? वर्शिप करते हैं, ठीक है। और फोक क्या होता है? फोक में लोग अपने रीजन और ट्रेडिशन के अनुसार फोक डांस करते हैं। तो यहाँ का रीजनल डांस क्या है? यहाँ का राजस्थान का क्या है वो वाला डांस? वो है घूमर। यहाँ का फ़ेमस फोक डांस है जो किसके द्वारा परफॉर्म किया जाता है? वुमेन के द्वारा, जब भी कोई फेस्टिवल का ओकेजन हो। नेक्स्ट पेज पे आते हैं। Famous places of tourist attraction are, ये देखिए छोटा कर देता हूँ, अब आप लोगों को दिख रहा है। देखिए एक ऊपर कुछ पिक्चर दिए गए हैं, उदयपुर लेक प्लेस और ये हवा महल, इनको आप लोग अच्छे से देख लीजिए। फिर मैं नहीं दिखाऊँगा, अभी पढ़ाऊँगा तो। उदयपुर ये लेक प्लेस है, ठीक है, ये हवा महल है, ये आमेर फोर्ट है, ठीक है, ये सबके नाम याद कर लीजिएगा। कभी कभी एग्जाम में क्या होता है कि फिगर दे दिए जाते हैं, पिक्चर दे दी जाती है, और एग्जाम में क्या होता है कि आपसे पूछा जाएगा कि ये बताओ ये कौन सा भाई पॉपुलर बिल्डिंग है, तो ऐसे क्वेश्चन दिए जाते हैं। अब चलिए इसको पढ़ते हैं। Famous place of tourist attraction are, ये देखिए राजस्थान में फे देखिए राजस्थान में famous place tourist tourist attraction क्या है? उदयपुर हो गया, उदयपुर लेक प्लेस हो गया, उसके बाद जयपुर हो गया, Jaipur lake place at Udaipur, lake place कहाँ पे है? उदयपुर में। हवा महल एंड आमेर फोर्ट भी हो गया एट जयपुर। हवा महल और आमेर फोर्ट कहाँ पे? जयपुर में। एंड सिटी ऑफ जोधपुर, और सिटी कहाँ का है वो? जोधपुर में। And Bikaner are well known, और बीकानेर वहाँ पे बहुत जाना जाता है। Kota, Alwar and Chittor historical cities है। वहाँ पे क्या क्या, ये देखिए वहाँ पे कोटा, अलवार और जो चित्तौड़ है वहाँ की हिस्ट्रिकल सिटीज है। Mount Abu is a hill station, जो माउंट आबू है वो वहाँ, वो वहाँ का हिल स्टेशन है ऑफ राजस्थान। कहाँ का? राजस्थान का। Many devotees visit the dargah at Amjer Jaipur. बहुत सारे जो विजिटर हैं वो जाते हैं, और कहाँ जाते हैं? दरगाह अम, अमजेर में जाते हैं। Jaipur the capital of Rajasthan, Jaipur जो है वो राजस्थान का कैपिटल है।
वो क्या कहलाता है? पिंक सिटी कहलाता है। As most of building here are pink colour क्यों कहलाता है? क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी बिल्डिंग कैसी है? पिंक कलर की है। Raja Jai Singh was the founder of Jaipur Jaipur जो राजा जय सिंह हैं, वो किसके फाउंडर हैं? बताओ, जयपुर के फाउंडर है। तो यहाँ पे ये चैप्टर कंप्लीट होता है। यह वीडियो अच्छी लगेगी तो इस वीडियो को करिएगा लाइक और चैनल को करिएगा सब्सक्राइब। अब इसके क्वेश्चन आंसर की वीडियो मैं जल्दी ही लेके आऊँगा। इसके पार्ट वन का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। अपने तम, इस वीडियो को अपने तमाम पढ़ाई के ग्रुप पे भेजिएगा। इंस्टाग्राम, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, जहाँ पे भी पॉसिबल है इस वीडियो को पहुँचाइए। क्लिक से हज़ारों बच्चों की मदद हो जाती है तो करने में क्या जाता है। Focus on your study. Love you all. Good bye.